आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कैसे आप Google Pay का transaction history क्लियर कर सकते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है विकास और आप देख रहे हैं BIKASH TECH। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बहुत सारे लोगों का रिक्वेस्ट आया है कैसे Google Pay का transaction history delete कर सकते हैं और क्लियर कर सकते हैं। देखिए, मैं आप लोगों को बताऊंगा तो सिंपल तरीके से Google Pay का transaction history आप डिलीट नहीं कर सकते, बट इसका एक वे है जिसमें आप अपना transaction history को क्लियर कर सकते हैं। वो कौन सा वे है, इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एक नया अकाउंट बनाना पड़ेगा। वो कैसे, मैं आप लोगों को बताता हूँ। पहले आपको जीपे ऐप्स ओपन कर लेना है। जीपे ऐप्स ओपन करने के बाद एकदम टॉप कॉर्नर पे देखेंगे जीमेल का लोगो दिखाई रखे हैं, उधर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको दिखाई देगा कौन से नाम पे है और कौन सा जीमेल एड्रेस है, ये एक बार चेक कर लीजिएगा। इसके बाद आपको Google Pay का जो ऐप्स है क्लियर डाटा कर दीजिए, नहीं तो अनइंस्टॉल कर लीजिए। ऐप्स को अनइंस्टॉल करने के बाद प्ले स्टोर में जाके अगेन इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद अगेन आपको लॉगिन करना है आपका सेम नंबर पे। बट एक चीज ध्यान में रखिएगा, इधर जो ईमेल एड्रेस पुराना वाला जो ईमेल एड्रेस था वो आपको यूज नहीं करना है। सेकंड वाला ईमेल एड्रेस को एक नया ईमेल एड्रेस क्रिएट कर लीजिए। क्रिएट करने के बाद वो नया ईमेल एड्रेस देके आपको लॉगिन करना है। जब आप नया ईमेल एड्रेस देके लॉगिन करेंगे तब एक चीज ध्यान में रखिएगा, आपका जो अकाउंट है, अकाउंट नया बन रहा है, अकाउंट का नाम जीमेल एड्रेस में जो रहेगा वही दिखाई देगा आपको। और उसके बाद कुछ स्टेप प्रोसेस करने के बाद आपको इधर नाम चेंज करने का भी ऑप्शन देते हैं, वो भी आप चेंज कर सकते हैं। बट आपका अकाउंट में पूरा transaction history क्लियर हो जाएगा। आपका पहले वाला जो transaction history था वो आपको एक भी नहीं मिलेगा, कोई भी कैशबैक, रिवार्ड, कोई भी कुछ भी था वो आपको कुछ भी नहीं शो करेगा। एकदम नया एक फ्रेश अकाउंट आपका बन चुके हैं। इस तरफ से आप Google Pay का transaction history एकदम क्लियर कर सकते हैं। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अच्छा रहिए, नमस्ते।